अपने पहले ही अंदेशा जताय था, क्या कहना चाहते हैं? कुछ हो गया था, हम लोग सारे कौन थे? हमारे भाई ही थे उन लोगों ने उनका भी वहरैमी से इंकाउंटर कर दिया, हम यही चाहते हैं कि सब का इंकाउंटर हो, इनसाफ मिले, इस सरकार में हम अभी तक तो सरकार के खिलाब कुछ नहीं बोल रहे थे, लेकिन वास्तों में जो हो रहा है बहुत गलत हो रहा है, यह नहीं होना चाहिए, जाहे फिर इसमें भी पच्छी पार्टी हो या फिर कोई भी नेता हो, जो करवा रहा है, बहुत गलत करवा रहा है, हम लोगों को इंसाफ मिलना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए था, जो किये हैं, बहुत गलत किये हैं भगवान तो उनको सजा देंगे ही लेकिन उनको भी सजा मिलनी चाहिए कानून के तरफ से अगर कोई गुना करता है तो उसकी सजा कोड देता है ना कि पुलिस ऐसे इंकाउंटर कर देगा आपके भाई का क्या सुभाव था किस तरह से कैसे आप लोगों के बीच में रहते थे वो सर हमारे भाई का सुभाव एकदम सरल था पढ़ने लिखने में भी एच्छ थे हम लोगों के साथ एकदम फ्रेंट के जैसे बिहेवियर उनका था और गये से तो बात भी होती थी और हम लोगों से बहुत जादा उनको लगाव स्नेता जैसे कि हर एक भाई बहन में होता है औ और आज आज ये सुनने के बाद जैसे लग रहा है कि हम लोगों के जमीन पैर से एकदम खिसक गई हो जो कानून ने किया उनको ऐसा नहीं करना चाहिए अगर वो मिल गए थे जूटी दिखा रहा है कि फाइरिंग हुई मुठ बेड हुआ अगर कोई इच्छी परहा है डर क से चाड़ दून को उनका टिकट था वापस चले गया थे सूरत वहीं रहते थे तो क्या एक साजिस्त है था को भाई के हत्या हुई इसमें जो बिपिन सिंग है और जो बिने सुकला है वो हमारे घर पे आये थे तीन चार बार आये थे और हमारे भाई पढ़ाई करते थे ऑलाच मिले जाकर उनको सूरत में केस में फसा दिया उसके बाद वो थे की नहीं थे ना यह हम लोगों को पता है ये तो सुरत जिन लोगों ने करवाया उनको पता है बिने सिंह और बिने सुकला को और या तो भगवान को पता है वो सच था की जूट था अब तो एटिए cał já नहीं सकते हैं हमारे भाई को बस हम यह चाहते हैं कि जिन्होंने इंकाउंटर किया उनके उपर केस होना चाहिए कि अगर कोई घुना होता है तो उसकी सजा कोड़ देगा ना कि एस्टियाफ वाले या फिर पुलिस वाले बस हम यहीं चाहते हैं सब्सक्राइब